ओम जय सियाराम मित्रों, स्वागत है आपका Adarshdharm सनातन धर्म यूट्यूब चैनल पर प्रसारित होने वाले प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम में। आज का प्रश्न लिया है श्रीमान शुभम गोस्वामी जी का। उनका प्रश्न है कि एक कथा के अनुसार श्री राम जी का वनवास के समय माता सती उनकी परीक्षा लेने जाती हैं और एक कथा के अनुसार भगवान राम के जन्म के समय भगवान शंकर ज्योतिषी बनकर और माता पार्वती कौशल्या रानी की दासी के रूप में उनका दर्शन करते हैं। परंतु माता पार्वती का जन्म माता सती के बाद हुआ, तो यह दोनों कथा एक दूसरे से मेल नहीं खाती। कृपया मेरा संशय दूर करें। तो मित्र, Ramayan की एक कथा के अनुसार माता सती ने भगवान श्री राम की वनवास के समय परीक्षा लिया था और सीता का रूप लेने के कारण भगवान शिव ने उनका परित्याग कर दिया था। किंतु दक्ष प्रजापति सती जी के पिता के यहाँ हो रहे यज्ञ में जब उनके पिता ने क्रोध नाराजगी में शिव जी को नीचा दिखाने के लिए यज्ञ में शिव जी को निमंत्रण नहीं दिया था, परंतु सती जी नहीं मानी और वहां गईं। वहां अपने पति के अपमान के कारण उन्होंने यज्ञ कुंड में कूदकर आत्महत्या कर ली थी और उसके बाद उन्होंने पुनः पार्वती उमा के रूप में हिमाचल के घर जन्म लिया और पुनः शिव की अर्धांगिनी बनी थी। दरअसल यह कथा 13वें मनवंतर की है। आपकी दूसरी कहानी की राम जन्म के बाद शिव और पार्वती जी भेष बदलकर उनके दर्शन करते हैं, वह भी सच है। यह कहानी वैसे प्रामाणिक नहीं है। यह कथा 27वें मनवंतर की है, अर्थात आज जो 28वां मनवंतर चल रहा है, जस्ट उसके थोड़ा पहले की। यह बात मैंने अपने कई वीडियोज़ में बताया है कि प्रभु श्री राम प्रत्येक कल्प में आते हैं और संतों, ब्राह्मणों, धरती, धर्म आदि की रक्षा करते हैं और दुष्ट शक्तियों का संहार करते हैं।
गोस्वामी तुलसीदास, महर्षि वाल्मीकि सभी इस बात को प्रमाणित करते हैं कि प्रभु श्री राम प्रत्येक कल्प में जन्म लेते हैं और दुष्टों का संहार करके धर्म की पुनर्स्थापना करते हैं। मानस में कहा गया है कि जब जब होहि धर्म कई हानि, बाढ़हि असुर अधम अभिमानी। तब तब प्रभु धरि विविध शरीरा, हरहि सदा सज्जन की पीरा। असुर मारी थापहि सुरन, राखहि निज श्रुति सेतु। और जग विस्तारहि विशद जस, राम जन्म कर हेतु। भगवान शिव कहते हैं कि जब संसार में धर्म का ह्रास होता है और असुर शक्ति बहुत बढ़ जाती है, तब प्रभु विविध प्रकार के रूप रख करके हमेशा आते हैं और सज्जनों की पीड़ा को दूर करते हैं, असुरों का संहार करते हैं, अपने द्वारा स्थापित वेदों को के जो श्रुति सेतु, श्रुति मतलब वेद और सेतु मतलब पुल, जो श्रुति के द्वारा, वेदों के द्वारा संसार में समाज को चलाने के लिए जो रूल, जो कानून, जो नियम बताए गए हैं, उनका मान रखते हैं और इस तरह से फिर से संसार में धर्म की पुनर्स्थापना करते हैं। और यही श्री राम जी के जन्म का भी कारण है। इसके बाद भगवान शिव श्री राम जन्म के कुछ कारण उदाहरण देते हुए बताते हैं कि भगवान ने विभिन्न कल्प में राम अवतार क्यों लिया। एक बार नारद श्राप और मेरे दो शिवगण, जिन्होंने एक ऋषि अर्थात देव ऋषि नारद का उपहास किया था, वह दंड स्वरूप रावण कुंभकर्ण होते हैं, उनके कारण प्रभु श्री राम रूप में आए। एक बार जालंधर ने रावण रूप में जन्म लिया, तब आए। एक बार जय विजय के दूसरे जन्म रावण कुंभकर्ण बनने पर आए। एक बार राजा प्रताप भानु के रावण बनने पर आए। उसी तरह एक बार कश्यप अदिति राजा दशरथ और कौशल्या हुए। एक बार मनु शतरूपा दशरथ कौशल्या हुए। अतः प्रत्येक कल्प में श्री राम का जन्म होता है। और एक कल्प में माता ललिता शिव की पत्नी थी, तो दूसरे कल्प में माता सती थी, तो तीसरे कल्प में माता पार्वती उमा थी। हरि अनंत हरि कथा अनंता, कहीं सुनहि बहु विधि श्रुति संता। भगवान स्वयं अनंत हैं, जिनका कोई पार नहीं पा सकता। उसी तरह से भगवान की कथाएं भी अनंत हैं, जिनको विविध प्रकार से वेद पुराण और संत लोग गाते हैं। उत्तरकांड में कागभसुंड जी बताते हैं कि इहाँ बसत मोहि सुनो खग ईसा, बीते कल्प सात अरु बीसा, करहूँ सदा रघुपति गुण गाना, सादर सुनहि विहंग सुजाना। जब जब अवध पुरी रघुबीरा, धरहि भगत हित मनुज शरीरा, तब तब जाय रामपुर राहूँ, शिशु लीला बिलो की सुख लाहूँ। कागभसुंड जी कहते हैं कि हे पक्षियों के राजा गरुड़, यहाँ पर रहते हुए मुझे 20 और 7 27 कल्प बीत चुके हैं। यहाँ पर रहते हुए हम 27 कल्पों से भगवान श्री राम के गुणगान करते रहते हैं, जिसको पक्षी लोग सुनते रहते हैं। और इसके साथ साथ जब जब अवधपुरी अर्थात अयोध्या में भगवान श्री राम मनुज का मनुष्य रूप में आते हैं, शरीर रखते हैं, श्री राम बन के आते हैं, तब तब जाय रामपुर रहूं, तब तब मैं जाकर के अयोध्या में रहता हूं और भगवान श्री राम के बाल लीलाओं को देखकर अतिशय सुख की अनुभूति करता हूं। तो आपकी समस्या का समाधान आपके प्रश्न में ही है। गोस्वामी तुलसीदास की रामचरितमानस में प्रत्येक प्रश्न का उत्तर है, बस थोड़ा खोजने की जरूरत है, थोड़ा पढ़ने की जरूरत है। उम्मीद करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का समुचित उत्तर मिल गया होगा। अस्तु, जय श्री राम।